जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। आज की डेट में स्कॉलरशिप को लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ, यदि आप आईटीआई के छात्र हैं और यदि आपने स्कॉलरशिप का फॉर्म को अप्लाई किया था तो फाइनली स्कॉलरशिप आना शुरू हो चुका है। कुछ छात्रों का स्कॉलरशिप आ चुका है, लेकिन बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जिनका अभी तक स्कॉलरशिप नहीं आया है, लेकिन उनका स्कॉलरशिप आएगा। और ऐसे में क्या होता है कि आप स्कॉलरशिप चेक करना चाहते हैं कि कैसे हम अब पता कर पाएँ कि हमारा स्कॉलरशिप आया है या नहीं आया, तो मैं आपको आज की डेट में बिल्कुल आसान तरीका बताने वाला हूं। अपने मोबाइल फ़ोन से आप आसानी से अपना स्कॉलरशिप चेक कर पाएंगे, आपको बार-बार बैंक पर जाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इसके लिए आपको करना क्या है साथियों, सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर क्रोम ब्राउजर ओपन किया और मैंने यहाँ पर पहले से लिख रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि इसमें साफ तौर पर लिखा गया है यहाँ पर PFMS। अब आपको करना क्या है, इतना ही आपको लिखकर सर्च कर देना है। और जैसे आप यहाँ पे सर्च करेंगे साथियों, आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर सबसे ऊपर वाली जो वेबसाइट आपको देखने को मिल रही है PFMS। देखिए बहुत सारे छात्र यहाँ पर आते हैं और सर्च करते हैं, लेकिन उनको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है, मतलब कि वो सही तरीका नहीं जानते कि कैसे यहाँ पर स्कॉलरशिप का पैसा हम चेक कर पाएंगे इस वेबसाइट पर, और वो बार-बार बैंक जाते हैं। तो आपको बिल्कुल यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप देखना है, पूरी जानकारी आपको देने वाले कैसे आप मोबाइल के द्वारा चेक कर पाएंगे। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे PFMS पर, तो यहाँ पर आपके सामने एक नया पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको एक थ्री डॉट का ऑप्शन दिख रहा होगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ पर देखिए आपको एक डेस्कटॉप का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिला है, डेस्कटॉप साइट का, और आगे यहाँ पर टिक का ऑप्शन दिख रहा है। तो सिंपली आपको करना है कि यहाँ पर टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और दोबारा ये वेबसाइट यहाँ पर रिफ्रेश होगा और आपके सामने एक कंप्यूटर स्क्रीन की तरह ओपन हो जाएगा। इतना करने के बाद आपको करना है कि साथियों यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है और जैसे आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक लिखा हुआ ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, नो your payments. तो आपको सिंपली इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं नो your payments पर, तो आपके सामने एक नया पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा, मैं यहाँ पर आपको जूम करके दिखा देता हूँ, आप ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर आपको यहाँ पर बैंक का नाम देना है, मतलब कि आप बैंक ऑफ इंडिया का आपका पासबुक है या आपका स्टेट बैंक का है या यूनियन का है या जो भी बैंक का आपका नाम होगा, सिंपली आपको इसमें फिल करना है। वैसे आप यहाँ पर एक या दो अक्षर यहाँ पर फिल करेंगे, बहुत सारे यहाँ पर बैंकों का नाम देखने को मिल जाएगा और वहाँ से अपना बैंक का नाम चूज कर लीजिएगा। दूसरा जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर एंटर अकाउंट नंबर, ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपका जो यहाँ पर अकाउंट नंबर है वो आपको फिल करना है, बिल्कुल यहाँ पर ध्यान से फिल कीजिएगा। और यहाँ पर जो अमाउंट नंबर आप फिल करेंगे दोबारा आपको इसमें फिल करना है। और बहुत सारे छात्र क्या करते हैं, कॉपी पेस्ट करते हैं कि इसमें कॉपी करके दोबारा इसमें पेस्ट कर देते हैं, मतलब उनको सेम हो जाता है। लेकिन ये जो वेबसाइट है एक्सेप्ट नहीं करती है, आपको कीबोर्ड के द्वारा इसमें फिल करना होगा, इसको आप ध्यान रखिएगा। अब आपको करना क्या है साथियों, इतना फिल करने के बाद अब आपको सामने यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर एक कैप्चर कोड, ये आपका जो जो जीरो यहाँ पर थ्री और यहाँ पर आपको ओ और बी ई एट आपको देखने को मिल रहा है। अब आपको ये करना क्या है, इसी कोड को नीचे यहाँ पर वर्ड वेरिफिकेशन लिखा गया, इसके आगे यहाँ पर जो बॉक्स है इसी बॉक्स में आपको फिल करना है, बिल्कुल सही तरीके से फिल करना है। और जैसे आप यहाँ पर फिल करेंगे तो जो भी आपने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर आपने यहाँ पर जो दिया होगा, मोबाइल जो फॉर्म आपने स्कॉलरशिप का फिलअप किया है, आप इसमें यहाँ पर उस पर आपको मैसेज देखने को मिल जाएगा। सेंड टू ओटीपी पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको मैसेज चला जाएगा। और जब यहाँ पर आप इसका जो वेरिफिकेशन करेंगे उसके बाद आपका स्टेटस यहाँ पर शो हो जाएगा, आपका पैसा आया है या नहीं आया है। तो ये बिल्कुल आसान तरीका है, आप अपने मोबाइल के द्वारा भी आप अपना जो है यहाँ पर चेक कर पाएंगे। बिल्कुल आसान तरीका, इससे आसान तरीका आपको नहीं मिलेगा। बिना आप बैंक जाए आप घर बैठे अपना स्कॉलरशिप चेक कर पाएंगे।